प्राणाधार सुंदर साथ जी, जब कोई व्यक्ति अध्यात्म के पुनीत मार्ग पर चलता है तो उसके बारे में धारणा पाल ली जाती है कि तो पलायनवादी हो गया। पलायनवादी उसको कहते हैं जो जिम्मेदारियों से बच करके भाग रहा है। यह कथन कुछ अंशों में सत्य है, पूर्ण सत्य नहीं है। और इसको सत्य बनाया है आजकल की जो संन्यास की क्रिया पद्धति ने। इसका प्रारंभ होता है बुद्ध के समय से। महाभारत काल में जो युद्ध हुआ, उस युद्ध का परिणाम यह हुआ कि ज्ञान की परंपरा का लोप हो गया। लोग आलसी प्रमादी हो गए, तमोगुण की वृद्धि हो गई। और जब मनुष्य में तमोगुण की वृद्धि होती है तो वो न तो वो ज्ञानार्जन कर पाता है और न ध्यान में पुरुषार्थ कर पाता है। परिणाम यह हुआ कि वाम मार्ग का उदय हुआ, बार मार्ग, वाम मार्ग तेजी से फैला, जो मध्य से, मांस से, विषय भोग से मुक्ति का मार्ग ढूंढता था। इसमें वेद मंत्रों के उल्टे अर्थ किए गए, पशुओं की, मनुष्यों की बलि दे दे करके यज्ञों में हवन किया जाने लगा। धर्म का स्वरूप जो विकृत हुआ तो बुद्ध ने इसके विरुद्ध आवाज़ उठाई और एक प्रकार से आश्रम व्यवस्था को चुनौती देते हुए उन्होंने किसी भी उम्र के बच्चे को भी संन्यास में दीक्षित करना शुरू कर दिया। जैसे उनका बेटा राहुल जब संन्यास में दीक्षित हुआ तो उसकी उम्र मात्र बारह साल ही रही होगी, इससे ज़्यादा नहीं रही होगी। तो जब बारह बारह वर्ष के बच्चे संन्यास के वस्त्र धारण करने लगे तो क्या होगा? बुद्ध के साथ रहना था, उस समय तक तो पुरुषार्थ की प्रवृत्ति थी। यदि देखा जाए, जैसे मैं अभी एक बात कहना चाहूँगा कि आजकल जो महात्माओं को निठल्ले बैठे हुए देखा जाता है, वो आज की व्यवस्था की दो, की देन है। वेद में ऐसा नहीं लिखा है, किसी शास्त्र में ऐसा नहीं लिखा कि संन्यासी पुरुषार्थहीन हो जाए। वेद का सीध स्पष्ट उद्देश्य है, उपदेश है, न दैन्यम न पलायनम, दीनहीन न बनो, न पलायनवादी बनो। जो वैदिक वर्णाश्रम व्यवस्था थी उसके अनुसार 25 वर्ष तक विद्या अध्ययन करना होता था प्रबल पुरुषार्थ के साथ। उसका एक एक पल मूल्यवान होता था जिसमें वो ध्यान भी करता था, ब्रह्मचर्य का पालन करता था, विद्या अध्ययन करता था। 25 से 50 वर्ष की अवस्था तक वो गृहस्थ जीवन में अर्थोपार्जन करता था, धर्म और अर्थ के साथ लौकिक सुख का उपभोग करता था। ये गृहस्थ जीवन की मर्यादा बनी हुई थी। उसमें भी आराम करने के लिए समय नहीं था। जब वानप्रस्थ का 50 से 75 वर्ष का समय होता था, इसमें वो गृहस्थ जीवन से दूर रहकर परमात्मा चिंतन में लगा रहता था, स्वाध्याय की वृद्धि करता था और आत्मबल की वृद्धि करता था। और जब संन्यास का समय आता था, 75 से 100 वर्ष का समय, तो इसमें तो उसका एक एक पल केवल ना तो विश्व कल्याण के लिए होता था या आत्म कल्याण के लिए होता था, उसके पास समय नहीं। आप देखेंगे कि एक शंकराचार्य सोलह वर्ष का किशोर है, संन्यास लेता है वो बालक किशोर, केरला से निकलता है, नंगे पांव चलता है, कमंडल लेकर, करतल भिक्षा तरतल वास, यही उसका जीवन है। पूरे भारत का भ्रमण कर देता है, चार मठों की स्थापना कर देता है, सभी नास्तिक मतों को उखाड़ फेंकता है और बत्तीस वर्ष की अवस्था में उसको विष दिया जाता है। विष पान करने के बाद वो इस दुनिया से शरीर छोड़कर चला जाता है, लेकिन अपनी अमर गाथा लिख देता है नास्तिकवाद को जड़ से उखाड़ फेंकने का। कल्पना कीजिए, यदि शंकराचार्य संन्यास नहीं लेते, घर पर रह जाते, तो आज भारत का भविष्य क्या होता? क्या आज भारत उस नास्तिकता की बेड़ियों को काट पाया होता? यदि बुद्ध संन्यास नहीं ले होते, जैसे एक व्यक्ति गृहस्थ में रहता है, ऊपर अर्थोपार्जन करता है, आठ घंटे काम की दुहाई दे देता है कि देखो मैंने आठ घंटे काम किया है, मैं ही घर का खर्च चलाता हूँ। सब लोग क्या कहते हैं, ये कमाऊ व्यक्ति है। और गृहस्थ संन्यासी के पास कुछ नहीं होता, अर्थ के मामले में कुछ नहीं होता, लेकिन उसके पास ज्ञान धन होता है, तप धन होता है, योग धन होता है और विश्व के कल्याण की भावना होती है। गृहस्थी के पास मात्र एक धन होता है, अर्थ का धन होता है। हाँ, गृहस्थ जीवन सबका आधार होता है। लेकिन गौतम बुद्ध अपने भिक्षुकों में किसी भी आयु के व्यक्ति को दीक्षित करने लगे। परिणाम क्या हुआ? उनके रहने समय तक तो ठीक रहा। गौतम बुद्ध खुद पुरुषार्थी हैं, शंकराचार्य खुद पुरुषार्थी हैं, दयानंद, विवेकानंद सभी पुरुषार्थी रहे हैं। कोई भी पुरुषार्थहीन व्यक्ति संसार में कभी भी अध्यात्म के शिखर पर नहीं पहुंच सकता। यह जो निठल्लापन की प्रवृत्ति आई है, पौराणिक मानसिकता की देन है। जैसे शुरुआत इसकी होती है बौद्ध मत से, गौतम बुद्ध के अंतर्ध्यान के पश्चात एक अनादि परमात्मा की तो मान्यता उसमें थी ही नहीं। परिणाम यह हुआ कि बौद्ध मठों में बहुत अधिक धन हो गया, भिक्ष विषयी हो गए, आराम तलबी हो गए, क्योंकि बुद्ध की मूर्ति के सामने कुछ पूजा पाठ कर लेना, कुछ अध्ययन कर लेना, यही नियति बन कर रह गई थी। वैदिक काल में जिस तरह से कठोर अध्ययन, कठोर ध्यान, कठोर दिनचर्या थी, वो उस दिनचर्या का भाव संन्यास जीवन में नहीं रहा। परिणाम यह हुआ कि आलस्य प्रमाद में और वृद्धि होती गई। दूसरा, मैं अभी आपने से मैंने शंकराचार्य की बात की। शंकराचार्य ने जो ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या जीव ब्रह्म न एव परम कह दिया, तो जो ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या का वाक्य है, इसने कितने लोगों को भटका दिया।
ये उपदेश देने वाले आराम तलबी के जीवन तो बताते रहे, दूसरों को कहते रहे कि सब झूठा है झूठा है तो पुरुषार्थ क्यों करे? जब सब कुछ मिथ्या ही है तो जगत की रचना तो ब्रह्म के आदेश से हुई तो ब्रह्म के आदेश से बनी हुई जगत रचना का उद्देश्य भी मिथ्या हो जाएगा। पारमार्थिक दृष्टि से जगत मिथ्या है, लेकिन व्यवहारिक दृष्टि से तो सत्य है। सूर्य उगता है, चंद्रमा उगता है, जीवन के कर्म करने पड़ते हैं, भूख प्यास लगती है, उस भूख प्यास को मिटाने के लिए हमें पुरुषार्थ करना पड़ता है, इसे हम बन, हम अलग नहीं हो सकते। हाँ जीवन का मोह मिथ्या है, शरीर का मोह मिथ्या है, संसार में लौकिक पदार्थों का मोह मिथ्या है, लेकिन ये कहना कि ये सब मिथ्या है, ये उचित नहीं है। और इस ब्रह्म सत्ता जगत मिथ्या के घोष ने अकर्मण्यता को और बढ़ावा दिया। मैंने कहा कि अकर्मण्यता का प्रारंभ बुद्ध के से के अनुयायियों के साथ शुरू होता। बुद्ध बुद्ध महान पुरुषार्थी, आदि शंकराचार्य महान पुरुषार्थी, लेकिन उनके सेवकों ने इसमें वृद्धि कर दी अकर्मण्यता में, और उसमें और आग में घी डाला पौराणिकवाद ने। अब देखिए, एक पौराणिक मंदिर में रहने वाले व्यक्ति की दिनचर्या क्या होती है? प्रातःकाल घंट आरती हो जाती है, दोपहर को भोग लग जाता है, रात्रि को संध्या समय आरती हो जाती है और शेष में कोई क्रियाकलाप नहीं रहता। प्राय आमतौर से महात्मा दोपहर को भोजन करने के पश्चात सो जाते हैं। प्रातः से दोपहर के बीच में भी उनकी दिनचर्या कोई कठोर नहीं होती, रात्रि को भी ध्यान की प्रक्रिया नहीं होती, क्योंकि दोपहर के दोपहर के बाद शयन का जो नियम होता है, संध्या आरती के बाद भी उनका रात्रि को ध्यान की उनकी प्रक्रिया नहीं होती। और ये धीरे धीरे ढाई हजार वर्षों में पूरा सन्यासियों का समूह एक आलसियों का समाज बन गया। आज भी देखा जाए तो देश में सत्तर लाख महात्मा हैं, लेकिन भिन्न भिन्न संप्रदायों के महात्मा हैं, उसमें वेदोक्त यथार्थ वाणी के आदर्शों पर चलने वाले बहुत कम हैं, शायद एक लाख भी नहीं है। एक लाख क्या, मैं समझता हूँ दस हजार भी सच्चे संन्यासी हों इस देश में तो धर्मांतरण का ये कलंक नहीं लगता, इस देश की संस्कृति खतरे में नहीं पड़ती। एक बात ध्यान में रखिए, एक गृहस्थ अपार वैभव एकत्रित कर सकता है, राष्ट्र में सभी वैभवशील हो जाएं मान लीजिए, लेकिन उस राष्ट्र की आत्मा धर्म और संस्कृति है। संन्यासी धर्म और संस्कृति की रक्षा करता है। यदि सोने का कोई महल हो, उसमें रहने वाला ही कोई ना हो, तो उस महल की कोई शोभा नहीं हो सकती। किसी भी राष्ट्र की वास्तविक संपदा है बौद्धिक ज्ञान, आध्यात्मिक संपदा ही उसकी वास्तविक संपदा है। सोने के महल तो बहुत पहले भी थे, ये सोमनाथ का मंदिर भी सोने के थंभों से बना हुआ था, न जाने कितने हीरे मोती उसमें जड़े हुए थे, जिसको ऊँटों पर लाद करके ले गया था महमूद गजनवी। लेकिन एक भी विद्वान उस हज़ारों पंडों में नहीं था। सभी भोगी, विषयी, विलासी थे। यदि उनमें हज़ारों पुजारियों के बीच में एक भी सच्चा विद्वान होता, एक भी सच्चा योगी होता, एक भी सच्चा पुरुषार्थी होता तो और महमूद गजनवी सोमनाथ के मंदिर को तोड़ नहीं पाया होता। जितने महान पुरुष हुए हैं, सभी पुरुषार्थी हुए हैं, चाहे आदि शंकराचार्य को लीजिए, गौतम बुद्ध को ले लीजिए। मैं आपके सामने महर्षि दयानंद का उदाहरण देता हूँ। देखिए, देखा जाए एक तरह से तो गृहस्थी भी कार्य करता है और संन्यासी भी कार्य करता है। सृष्टि का हर अणु परमाणु कंपनशील है। जिस दिन यह गति बंद हो जाएगी अणुओं में, परमाणु में, उसी क्षण प्रलय हो जाएगा। यदि कोई व्यक्ति ये समझता है कि मैं अध्यात्म की पूर्णता पर पहुँच गया हूँ और मुझे कुछ कार्य करना ही नहीं है, ये अध्यात्म का संदेश नहीं है। क्रियाहीनता संन्यास नहीं है। गीता में श्री कृष्ण ने क्या कहा है? अनाक्षिता कर्म फलम कार्यम करोति स संन्यासी च योगी न निरग्नि च अक्रिय। अक्रिय शब्द का प्रयोग किया है। जो कुछ न करे, कहे कि मैं तो संन्यासी हो गया, मुझे कुछ नहीं करना है, तो कुछ न करने का ऐसे काम्य कर्मों कर्मों को नहीं करना है। वो बैंक बैलेंस न करे, अपनी प्रतिष्ठा के लिए कोई कार्य न करे, लेकिन मानवता के कल्याण के लिए तो उसे करना ही पड़ेगा। मैं भी जितना संभव हो सकता है राज्य की छत्रछाया में उनके दरबार में नौकरी करता हूँ, और मेरा मालिक तो मुझे चार घंटे से अधिक सोने की स्वीकृति नहीं देता। यदि मैं चार घंटे से अधिक सोऊं तो मेरा वेतन ही काट लेगा। लेकिन मेरे से भी कई गुना अधिक चिंतित ऋषि दयानंद थे, जो रात को टालते थे बेचैन होकर के कि देश का क्या होगा, मैं पौराणिक पाखंड की जड़ों को कैसे उखाड़ पाऊंगा। इसलिए चाहे महर्षि दयानंद रहे हों, चाहे आचार्य चाणक्य का उदाहरण लीजिए। आचार्य चाणक्य को पूरी रात नींद नहीं आती थी। कैसे पूरा आर्यावर्त एक संगठित ध्वज के नीचे आएगा, इसकी चिंता में आचार्य चाणक्य रहते थे। आप सोचिए, यदि चाणक्य नहीं होते तो क्या भारत का भविष्य क्या होता? क्या भारत अखंड भारत हो पाता? यदि दयानंद नहीं होते तो क्या होता? आज वेद हमें देखने को नहीं मिलते। यदि शंकराचार्य नहीं होते तो नास्तिकता का विनाश नहीं हो पाता। यदि बुद्ध नहीं होते तो हिंसात्मक यज्ञों से संसार को कोई बचा नहीं सकता। उस समय देश में तो करोड़ों गृहस्थ थे, महलों में रहने वाले, सुख सुख का उपभोग करने वाले गृहस्थ थे। एक गृहस्थी धन उपार्जन कर सकता है, अपने घर के सभी सदस्यों को अच्छा खिला पिला सकता है, लेकिन उसका परिवार तो एक सीमित होता है, पाँच छः दस पंद्रह, अधिकतर लोग इतने ही होते हैं। लेकिन एक संन्यासी के ऊपर पूरे विश्व का बोझ होता है। वो मानवता के कल्याण के लिए अपना जीवन जीता है, आत्म कल्याण के लिए और मानवता के कल्याण के लिए।
देखिए, राजकुमार सिद्धार्थ यदि घर घर में रह जाते तो क्या करते? अपने राज्य की व्यवस्था अच्छी से करते थे, यशोधरा से बहुत अच्छा प्रीतिमय मधुर संबंध स्थापित करके हँसी खुशी जीवन जी सकते थे, राहुल से हंस बोल सकते थे, लेकिन भारत को एक मार्ग कौन दिखाता कि ये वैदिक मंत्रों का उल्टा अर्थ करके वैमार्गियों ने जो पशु बलि, नर बलि का प्रपंच चलाया है, इससे देश मुक्त नहीं हो पाता, मानवता को एक मार्ग नहीं मिल पाता। इसी तरह से जिस संन्यासी ने भी अपना जीवन उत्सर्ग किया है, सच्चे अध्यात्म के मार्ग पर चला है, उसने पूरी मानवता को राह दिखाई है। यह कार्य कोई राजा नहीं कर सकता। सम्राट अशोक अपना अलग कार्य करेंगे, चंद्रगुप्त अपना अलग कार्य करेंगे, या जितने भी बड़े बड़े चक्रवर्ती सम्राट हुए हैं उनका कार्य क्षेत्र अलग है। वे सीमाओं की रक्षा कर सकते हैं, वे आर्थिक खुशहाली पैदा कर सकते हैं, अर्थ से जो सुख, सुख जीवन को सुविधामय बनाया जा सकता है, लेकिन परम शांति का मार्ग तो केवल संन्यासी ही दिखा सकता है। ऐसा लोग सोचते हैं कि संन्यासी बहुत डरपोक होते हैं, ऐसी बात नहीं है। समाधि का जब अंतिम समय आता है तो ऐसा लगता है कि कहीं मैं मृत्यु से टकराने तो नहीं जा रहा हूँ। राजकुमार सिद्धार्थ भी कहते हैं कि मैंने अपने प्राणों की बाजी लगाकर अखंड समाधि में विद्यमान हुआ। जिस तरह से युद्ध के मैदान में जब वीर जाता है तो सोचता है कि मुझे पता नहीं मैं लौट कर आऊँगा या नहीं। जब योगी भी अखंड समाधि में स्थित होने लगता है तो अपने शरीर का मोह छोड़ देता है। वो सोचता है कि जो होगा वो देखा जाएगा। जो एक वृक्ष के नीचे बैठा हुआ है, कोई उसका संरक्षक नहीं, भयंकर नाग भी पास आ सकता है, भूखों भी कुछ भी हो सकता है, भयंकर हिंसक जंतु भी आ सकता है, जो घर से निकल पड़ा है उसके लिए क्या संसार का अवलंबन करना। लेकिन वो वास्तविक संन्यास के मार्ग पर चले तब। जो किसी मठ में रहते हैं मैं उनको संन्यासी नहीं मानता। जो मठों की दिनचर्या में पले हैं, चढ़ावा आ रहा है, राजाओं की जैसी जिंदगी है और अच्छी से अच्छी महँगी गाड़ियाँ से अच्छे से अच्छा भोजन है, तो वो संन्यास जीवन नहीं है। विवेकानंद को कई बार कई दिन तक भोजन नहीं मिला था। दयानंद को एक बार तीन दिन तक कुछ नहीं मिला था, तो एक किसान से कच्चे बैगन मांग करके उन्होंने खाए। ये तो दूर की बात छोड़िए, मंदसौर में जो सुंदर साथ थे, आप देखेंगे कि उनका जीवन क्या था। मंदसौर में रहने वाले जो आठ महीने का जीवन गुजरा, उसमें भीम भाई हैं, ये लालदास जी भी हैं, न जाने कितने ब्रह्ममुनि हैं, चिंतामणि हैं, सब घर घर जाकर भिक्षा मांगते हैं और लाकर सबको इकट्ठा किया जाता है, सब भोजन करते हैं। एक समय था जब चिंतामणि एक हज़ार शिष्यों से घिरे रहते होंगे, सभी शिष्य दंडवत प्रणाम करते होंगे। कबीर मठ में सारी सुख सुविधाओं का उपभोग करते थे चिंतामणि, आज वो घर घर स्वयं भिक्षुक बन करके भिक्षा मांगने जा रहे हैं। लालदास जी के पास न जाने सैकड़ों लोग प्रतिदिन भोजन करते होंगे उनके घर में, लेकिन आज वही लालदास जी घर घर भिक्षा मांगने जा रहे हैं। देखा जाए कौन जीवन श्रेष्ठ है? भौतिक रूप से तो यही देखा, देखने मिलेगा कि अरे संन्यास जीवन में क्या रखा है, घर घर जाकर भिक्षा मांगनी पड़ती है। लेकिन यह याद रखिए, यदि कोई व्यक्ति हीरो मोतियों के महलों में रहता हो, छप्पन व्यंजनों व्यंजनों का सेवन करता हो, संसार के सारे सुख उसके पास है, लेकिन उसका अंतिम परिणाम क्या होगा? क्या वह वृद्ध नहीं होगा? क्या वह मरेगा नहीं? जरा मृत और कष्टों से बचाने वाला एकमात्र संन्यास का ही मार्ग है, जिसमें वो सबका परित्याग कर देता है, अपने आत्मस्वरूप में स्थित होता है और परम तत्व का साक्षात्कार करता है। इसलिए कभी भी ये उपहास नहीं करना चाहिए कि अध्यात्म के मार्ग पर चलना तो निठल्लापन है। वाणी में एक चौपाई आती है कि जिसमें यही कहा गया है कि हमारी आत्मा संसार में कैसे रहे, जल में कमल के फूल की तरह। लेकिन जल में कमल के फूल की तरह कैसे रहा जाएगा? बिना ज्ञान और वैराग्य के संसार में कमल के फूल की तरह नहीं रहा जा सकता है। सब लोग जानते हैं कि संसार में हमें कमल के फूल की तरह रहना चाहिए। जनक की बात भी सभी जानते हैं, लेकिन सिंहासन पर बैठा हुआ हर राजा जनक नहीं हो सकता, क्योंकि जनक को उनके गुरु ने, अष्टावक्र ने पहले ब्रह्म ब्रह्म का साक्षात्कार करा दिया था। आपके पास तारतम वाणी है, जल में नहाइए कोरे रहने का उद्घोष आप कर सकते हैं तारतम वाणी पढ़ करके, लेकिन जल में रहते हुए कोरे रहने के लिए आवश्यक है कि ब्रह्मवाणी का चिंतन हो, युगल स्वरूप की छवि आपके अंदर बसी हो, अन्यथा आप नहीं कर सकते। गीता सभी लोग पढ़ते हैं, लेकिन गीता की तरह निष्काम कर्मयोगी कोई, श्री कृष्ण की तरह कोई निष्काम कर्मयोगी नहीं बन सकता। गीता के सात सौ श्लोकों का प्रतिदिन पाठ करने वाला ये दावा नहीं कर सकता कि वास्तव में निष्काम कर्मयोगी है। निष्काम कर्मयोगी बनने के लिए योगेश्वर श्री कृष्ण की तरह गृहस्थ में रहते हुए भी ध्यानावस्थित होना पड़ेगा। अब देखिए, महाभारत का संपूर्ण समय पुरुषार्थ का समय है। योगेश्वर श्री कृष्ण गृहस्थ जीवन में रह रहे हैं, लेकिन वो भी हिमालय चले जाते हैं कई वर्षों के लिए, लंबी अवधि तक वो भी ध्यानावस्थित रहते हैं।
अर्जुन भी कई वर्षों तक जाकर के दिव्यास्त्र की प्राप्ति के लिए भगवान शिव की कठोर तपश्चर्या करते हैं। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो वन में रहते हुए भी आलसी प्रमादी बना हो। उस समय आलस्य प्रमाद की कल्पना भी नहीं थी। वन में रहते हुए भी युधिष्ठिर प्रतिदिन दोनों समय संध्या करते हैं, स्वाध्याय करते हैं। वन में भी उनका नित्य कर्म चल रहा है। जब सीता अशोक वाटिका में है, उस समय भी प्रतिदिन दोनों समय वो संध्या करती हैं, ध्यान करती हैं। जब भगवान राम वन जा रहे होते हैं, उस समय माता कौशल्या हवन कर रही होती है। आलस्य प्रमाद का नामो निशान नहीं था। वैदिक संस्कृति कभी किसी को आलसी प्रमादी नहीं बनाती है। ऐसे अब कभी कभी मुझे लगता है कि संतावन साल की उम्र में मुझे आभास तो होता है कि पहले जैसा मैं जितना कठोर कार्य कर सकता था। राज्य की कृपा से जब मैं रतनपुरी में था तो छत्तीस घंटे मैंने लगातार जग कर ग्रंथ पर काम भी किया है। लेकिन मुझे लग, मुझे संतोष नहीं होता। मुझे लगता है कि मुझे और करना चाहिए था और वहाँ का वातावरण इसके लिए उपयुक्त नहीं था, अन्यथा मैं वहाँ और ज़्यादा सेवाएँ कर सकता था, साधना में पुरुषार्थ कर सकता था। अब भले ही शरीर पहले की तरह साथ नहीं देता, फिर भी मैं पुरुषार्थ करने का भरसक प्रयास करता हूँ। मुझे यह आभास रहता है कि मेरे इस संन्यास जीवन में जो यह समाज का दिया हुआ अन्न तो मैं ग्रहण करता हूँ तो मुझे इसके बदले में समाज को देना ही होगा। हर संन्यासी की भावना रहती है जो सच्चे संन्यास के मार्ग पर चलता है। संन्यास आलसी प्रमादियों के लिए नहीं है। ये जरूर है कि आजकल संन्यास में निठल्ले लोगों की भीड़ हो गई है, अपराधियों की भीड़ हो गई है, जिसके मन में जो आता है कपड़ा पहन लेता है और महात्मा का वेश धारण कर लेता है। उसके मन में तो एक अपराधी बैठा रहता है। कई जगह देखने पर यह था कि अपराधी ही जेल जा रहे हैं, कपड़े तो उनके संन्यास के हैं, तो इसको संन्यास नहीं करना चाहिए। आमतौर पर सुंदर साथ डर जाते हैं कि देखो अब तो ये वाणी पढ़ने लगे, अब तो ये किसी काम के नहीं रहे। ऐसा मत सोचिए। यदि कल्पना कीजिए, मैं यदि गृहस्थ जीवन में रहा होता, अठारह वर्ष की आयु में मैंने गृह त्याग किया था, यदि मैं मैं तो एक बहुत छोटा सा व्यक्ति हूँ, छोटा सा संन्यासी साधु महात्मा हूँ, यदि मैं घर पर रहता तो क्या कर पाता? आज समाज की जो छोटी मोटी सेवाएं मेरे से हो पाई वो तो नहीं हो पाती। तो संन्यास धर्म के दीप को प्रज्वलित करता है, धर्म और संस्कृत के दीप को दीप को जलाए रखता है। वह नहीं रहेगा, धर्म और संस्कृत का दीपक बुझ जाएगा। तो भारत में हर घर यदि सोने हीरे मोतियों का बन जाए तो भी भारत की गरिमा है तो केवल अध्यात्म से है। इसलिए आमतौर पर जो धारणा चली हुई है कि जो भी धर्म की बातें करेगा वो निठल्ले लोगों का काम है, क्योंकि ये गृहस्थी देखता है कि मैं तो आठ घंटे काम करे आया हूँ, ये मंदिर में रहते हैं, आराम से सोते पी सोते खाते रहते ये सही है। इसमें पूरी गलत बात भी नहीं है कि आम तौर से वर्तमान समय में जो देखा जा रहा है, मंदिरों और आश्रमों की दिनचर्या में निठल्ले लोगों का ही बाहुल्य है। और इसका दोष किसका है? हमारे वेद शास्त्र का नहीं है, हमारी वाणी का नहीं है। वाणी कहीं भी आलस्य को समर्थन नहीं देती है। आप अतीत के पन्ने को पलटिए तो आप बीतक में क्या देखते हैं? श्री जी के साथ पाँच हजार की संख्या चल रही है। उनका जीवन कितना दुर्गम है। पैदल चलना है, बारह साल का बच्चा भी होगा वो भी पैदल चल रहा है, किसी के सिर पर छत्र नहीं है, कोई कंबलों का ढेर लेकर के नहीं चल रहा है। ऐसा नहीं कि साथ में कुछ खाने के सामान लेकर चल रहे हैं, जो रास्ते में मिलता है, कहीं भिक्षा में मिलती है वही खा रहे हैं। और ऐसा नहीं कि कोई गरीबी के कारण चला है, सब सुंदर साथ खुशहाल परिवारों से निकले हैं। इसमें चिंतामणि भी हैं, भीम भाई भी हैं, लालदास जी भी हैं, राजा राम सेठ के वंशज भी हैं, जिन्होंने मृत्यु से अपना घर द्वार छोड़कर श्री जी के साथ आए। और आप जानते हैं कितने कितने कष्टों को सबने सहा है, धूप शीत वर्षा का कष्ट सहा। मैं संन्यास के प्रारंभिक दिनों में मैंने वो सारी अवस्थाओं का अनुभव किया है कि मैं जब किसी गली से गुजरता था तो लोग कट शब्दों का प्रयोग करते थे कि खाना नहीं मिलता तो महात्मा बन जाते हैं। मैं जानता हूँ कि कई कई दिन भूख की भूख क्या होती है। तो ये संन्यास जीवन कांटों का मार्ग होता है, लेकिन जो इस पर चल जाता है परम शांति का मार्ग पाता है। बड़े बड़े चक्रवर्ती सम्राट अपने सोने के महलों को छोड़कर संन्यास जीवन में प्रवृत्त होते हैं। माताएं क्या चाहती हैं? माताओं को सुंदर बहू चाहिए, खूब धन चाहिए। जो बेटा ऐसा करता है उस पर खुश हो जाती हैं। घर में जो पत्नी होती है वो भी अपने उस पति पर खुश होती है जो धन कमा कर ले, क्योंकि स्वार्थ में सबको बनाया है यहाँ करतार ने। एक उपदेश बहुत दिया जाता है कि देखिए अपने माता पिता को छोड़कर धर्म के संन्यास के मार्ग पर ये चल रहे हैं, बहुत बड़ा पाप है। मैं ये नहीं कहता कि हर कोई अपने माता पिता को छोड़ दे, पत्नी को छोड़ दे, मैं किसी को ऐसा नहीं कहता। लेकिन यदि उसका मन विरक्त सचमुच हो चुका है तो माता पिता को स्वतः चाहिए कि वो अध्यात्म के मार्ग पर चलने के लिए पुरुष उसको प्रेरित करे, न कि व्यक्तिगत स्वार्थों के लिए। हमारे माता पिता का तन भी तो इस देश की मिट्टी में ही पैदा हुआ है। यदि हमारी मातृभूमि ही नहीं रहेगी तो माता पिता भी कहाँ रहेंगे? यदि परमात्मा ही नहीं रहेगा, परमात्मा की कृपा दृष्टि से ही तो माता पिता का अस्तित्व है। यदि उस परमात्मा को पाने के लिए, उस परमात्मा के प्रेम में डूबने के लिए यदि कोई अध्यात्म मार्ग का अनुसरण करता है तो ये उपदेश उस समय नहीं चलेगा कि नीति में एक श्लोक कहा गया कि त्यजेत एकम कुलस्य अर्थ है कुल की वृद्धि के लिए एक का त्याग करना चाहिए। यदि आत्मकल्याण के मार्ग पर चलना है तो सारी पृथ्वी का भी परित्याग कर देंगे तो भी कोई दोष नहीं लगेगा। यदि राजकुमार सिद्धार्थ केवल अपने माता पिता का मोह पालते, यशोधरा का मोह पालते, राजकुमार सिद्धार्थ के लिए भी तो माता पिता थे तो क्या होता? संसार को मार्ग नहीं मिल पाता। यदि महर्षि दयानंद अपने माता पिता के मोह में रह जाते, उनकी आज्ञा का पालन करने के नाम पर घर में ही पड़े रह जाते तो क्या होता? आज वेदों का प्रकाश संसार में नहीं होता। वेद आंख से देखने को भी नहीं मिलते शायद। स्वयं श्री महाराज, जैसे बिहारी जी को तो गादी मिली गई थी। श्री जी भी चाहते तो एक गादी स्थान बनाकर उसी आश्रम में रह जाते। सुंदर साथ कुछ सौ इकट्ठा हो जाते और श्री जी की सेवा करते रहते तो क्या होता? नहीं। नदी का प्रवाह निरंतर चलता रहता है, झरना निरंतर प्रवाहित होता रहता है, अणु परमाणु निरंतर गति करते रहते हैं। तो एक संन्यासी के लिए भी निर्देश है कि कभी वह आलसी और प्रमादी न बने। आलसी प्रमादी कौन बनता है? जो ठूस ठूस कर खाता है। और मंदिरों में यही होता है। मैं इस कड़वे सच को कहने में संकोच नहीं करूँगा कि जिन मंदिरों और आश्रमों में केवल घंटी घड़ियाल बजते हैं, ज्ञान की कोई प्रक्रिया नहीं होती, स्वाध्याय नहीं होता, ध्यान नहीं होता, उनमें यही सब चलता है। लोग दोपहर का खूब ठूस ठूस कर खाएँगे, उसके बाद तीन ये चार बजे तक सोएँगे, फिर नहाएँगे, धोएँगे, फिर घंटी घड़ियाल उनको बजानी है। इस पौराणिकता ने सन्यासियों का बेड़ा गर्क कर दिया। इस पौराणिकता ने सबको आलसी और प्रमादी बना दिया। इन पौराणिकता ने ज्ञान को किनारे कर दिया। परिणाम क्या होगा? गृहस्थी जो आज पढ़ा लिखा है, वो घर पर बैठकर कुछ चिंतन भी करता है। जब वो आश्रमों की, मंदिरों की दुरावस्था को देखता है तो उसको अधिकार मिल जाता है कहने को। इसमें कोई झूठ भी नहीं है कि ये तो आलसी प्रमादी लोगों का मार्ग है जिसमें लोग घर द्वार छोड़ करके बैठे रहते हैं। तो इस कड़वे सच को हमें सुनने की भी शक्ति रखनी चाहिए। लेकिन वास्तविक जो मार्ग है, न दैन्यम न पलायनम, दीनहीन न बनो। आप चारों वेदों के बीस हजार चार सौ चौदह मंत्रों का अवलोकन कीजिए, कहीं भी दीनता होने के लिए नहीं कहा गया है। हर जगह पुरुषार्थ का उपदेश है। अयम में हस्तो भगवान, यह मेरा हाथ ही भगवान है। कितना बड़ा उद्घोष है ये, इन शब्दों में कितना बड़ा उपदेश दिया गया है कि मेरा हाथ ही भगवान है और इस, मैं इस हाथों से, हाथ का तात्पर्य क्या है? पुरुषार्थ रूपी हाथ। मैं अपने पुरुषार्थ से संपूर्ण ऐश्वर्य को प्राप्त कर सकता हूँ, चाहे वो ज्ञान का ऐश्वर्य हो, चाहे वैराग्य का ऐश्वर्य हो, चाहे भक्ति का ऐश्वर्य हो, चाहे लौकिक ऐश्वर्य।
अयम में हस्तो भगवान, अयम में भगवतरा, अयम में हस्तो विश्व भेजो, अयम शिव अविमर्शना। ये मेरा हाथ ही, ये मेरा हाथ रूपी पुरुषार्थ ही सारे विश्व का कल्याण करने वाला है। ये वेद का उपदेश है। वेद ये नहीं कहता कि ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्याम रट लो, वेदांत के सूत्र रट लो, साक्षात ब्रह्म बन जाओ और कुछ काम धाम न करो। वो सच्चा संन्यासी कभी नहीं है जो मठों में आराम करता है। आराम करने वाले को संन्यासी नहीं कहते हैं। जो आराम करते हैं उनको ये ध्यान रखना चाहिए कि जो भोजन करते हैं वो गृहस्थी देता है, और गृहस्थी कठोर परिश्रम से आपको भोजन दे रहा है तो आपको समाज के लिए ज्ञान देना ही पड़ेगा। समाज धर्मांतरण का शिकार हो, दासता का शिकार हो और आप मठों में आराम बैठे रहें तो आपको संन्यास के वस्त्र उतार देना चाहिए। उसको संन्यासी नहीं कह सकते हैं जो मांगी मांगी केवल गाड़ियों में घूमना जानता है, हजारों से जय जयकारे लगवाता है और सब लोग उसको परमात्मा का स्वरूप मानते हैं। मेरी दृष्टि में वो संन्यासी नहीं है। संन्यासी वो है जो संसार की सारी कामनाओं का परित्याग कर चुका हो, उसके लिए केवल मानवता का कल्याण देखता हो। वो केवल अपनी प्रतिष्ठा के लिए किसी को बोलने में यदि वो डरता है तो भी वो संन्यासी नहीं है। उसको सत्य बात कहना चाहिए। यदि चक्रवर्ती सम्राट भी अधर्म का मार्ग अनुसरण करता है तो उसे विद्युत की तरह, जैसे विदुर ने धृतराष्ट्र के मुंह पर धृतराष्ट्र को कठोर शब्दों में डांटा था, दुर्योधन के मुंह पर उसको भरी सभा के बीच में फटकारा था, जो दुर, दुर्योधन के सामने बोलने का साहस न भीष्म पितामह कर पाए, न द्रोणाचार्य कर पाए, न कृपाचार्य कर पाए, वो विदुर ने करके दिखाया। इसलिए संन्यासी विदुर के मार्ग पर चलता है, सत्य प्रिय और हितकारी अवश्य कहता है, लेकिन चक्रवर्ती सम्राट के सामने भी उसके अध यदि उसका कोई भी कार्य धर्म के विपरीत होता है तो बोलने का साहस एक संन्यासी को रखना चाहिए, क्योंकि उसका हृदय निष्पक्ष होता है, वो संसार से कुछ लेना नहीं चाहता, उसकी आत्मा अपने प्राणेश्वर के लिए समर्पित होती है। इसलिए असत्य का खंडन और सत्य का मंडन करना उसका नैतिक उत्तरदायित्व है। यह कार्य बुद्ध ने किया है, यह कार्य शंकराचार्य ने किया है, यह कार्य महर्षि दयानंद ने किया है। और श्री जी में तो आप देखिए पूरे कीर्तन को देख लीजिए, क्या कर दिया, यहाँ तक कह दिया कि गर्भ में आए क्यों न गलिया। हम किसी को कटु वचन न कहें, लेकिन जो अधर्म के मार्ग पर है हम शालीनता से हमें कहने का अधिकार है और हमें कहना चाहिए। आप बीतक से एक, एक घटना की शिक्षा लीजिए। जब 22 पाती जब 22 प्रश्नों की पाती लिखी गई तो उस पत्री को लिखने में लालदास जी और स्वयं श्री जी दिन रात लगे रहे। जब तफसीर हुसैनी सुनाई जाती है उसमें श्री जी तीन दिन तीन रात लगातार सुनते रहते हैं। आज हमारा समाज किस मुहाने पर खड़ा है? हमारे समाज में आलस्य प्रमाद की ने ऐसा अपना घर कर लिया है कि जहाँ देखो वहाँ केवल आलस्य आलस्य दिखता है, पुरुषार्थ करने की प्रवृत्ति नहीं। सबको कह दिया जाता है अरे परम धाम से आए हैं वहीं चलेंगे, क्या करना है ये सब पढ़ लिख करके, क्या करेंगे चितवनी करके।
ये तो बहुत अजीब सा लगता है। इन आलसी लोगों ने ही आजकल वक्तव्य देने लगते हैं कि जो सेवा पूजा का विरोध करता है उसको हम चाटा मारेंगे। अरे भाई, ज़िंदगी भर तो तुम नाचे कूदे, न तुम चितवनी कर सके, न वाणी का अध्ययन कर सके, तुम समाज को कहाँ ले जाओगे? करोड़ों के मंदिर खड़े कर दिए जाते हैं, वहाँ कोई विद्वान नहीं, कोई वाणी की चर्चा नहीं, कोई दिनचर्या नहीं, सबको एक बेढंगे तरीके से नाचना केवल सिखा दिया गया है। ये नाचना प्रेम लक्षण भक्ति नहीं, ये तो दुनिया पहले से करती आ रही है। सबको चितवनी के प्रेम में डुबोना था, सबको वाणी के ज्ञान के प्रकाश में करना था। और आज यदि हमारा समाज पुरुषार्थी होता तो आज हमारे समाज में भी कई कई भाषाओं के में वाणी का वक्तव्य देने वाले विद्वान तैयार हो गए होते। ये ठीक है, आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का युग है और सॉफ्टवेयर के माध्यम से कई भाषाओं में हम वाणी की चर्चा को कर सकते हैं, लेकिन वो तो आखिर मशीन तो मशीन ही है। हमारी बौद्धिक क्षमता यदि कुंठित होती रही आज मंदिरों की दीवारों से टकरा कर, तो इसके लिए दोषी हमारा समाज है। हम प्रतिभाओं को आगे बढ़ने का अवसर नहीं देंगे, प्रतिभाओं को तराशेंगे नहीं, बल्कि एक तरह से अपने कठोर व्यवहारों से या मैं कहूँ कि विषमताओं के तानों से यदि हम उसको कुंठित कर देंगे तो प्रतिभा तो कुंठित हो ही जाएगी। यदि आप एक फूल को खिलने का अवसर ही न दें तो फूल तो समय से पहले ही मुरझा जाएगा। और ये हमारा समाज कभी फूल को खिलने का अवसर ही नहीं देता, पहले ही उसको कुचल डालता है। तो याद रखिए, एक आलसी प्रमादी व्यक्ति कभी जीवन में आगे नहीं बढ़ सकता, आलसी प्रमादी समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता। और अध्यात्म ये नहीं सिखाता, अध्यात्म पुरुषार्थी बनाता है। मैंने आपको वेद का उदाहरण दिया, अभी तक में ये कितने उदाहरण हैं जो जिस जिसमें आपको मिलेगा कि अपने घर वैभव को छोड़कर सब पाँच हजार का सुंदर साथ संख्या में श्री जी के चरणों में आता है। किस लिए? केवल राज्य को पाने के लिए। किसी ने मिहिराज के तन को नहीं देखा, उस तन में बैठे हुए अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत को देखा। ललिता सखी सब कुछ अपना छोड़ करके आती है, कहती है कोट बेर ललिता को वानी मेरे धनी जी कायम सुकारी। और पन्ना जी में रहने पर रूखा सूखा खाकर सबने अति आनंद का जीवन बिताया। तो सुंदर साथ अध्यात्म का ज्ञान आपको पुरुषार्थी बनने की प्रेरणा देता है, आलसी और अकर्मण्य बनने की प्रेरणा नहीं देता। जहाँ भी आपको आलस्य और अकर्मण्यता दिखाई पड़ती है वो पौराणिकता की देन है, और हमारे समाज में पौराणिकता हमारे नस नस में घुस कर गई है।
वाणी को अवतरित हुए साढ़े तीन सौ वर्ष से अधिक का समय बीत गया, फिर भी आज क्या है? वही पौराणिकता है। तो वही घंटी घड़ियाल के सिवा, परिक्रमा के सिवा और क्या हम जानते हैं? ना हम वाणी की गहराइयों में डूबना चाहते हैं, न चितवनी की गहराइयों में डूबना चाहते हैं, न हमारे अंदर उमंग है कि हम इस ज्ञान को सर्वत्र फैलाएं। तो परिणाम क्या है? हम उसी को सब कुछ माने बैठे हैं, इसलिए हम नकारात्मक विचारों के शिकार होते रहते हैं। मैं आशा करूंगा कि घरों में जो बुजुर्ग जन हैं वो इस प्रवृत्ति से ऊपर उठें और अपनी सोच को बदलें कि अध्यात्म आलस्य प्रमाद सिखाता है। आलस्य और प्रमाद की उत्पत्ति तमोगुण से होती है, नकारात्मक विचारों से होती है। हर अध्यात्मवादी सच्चा पुरुषार्थी होता है और यही पुरुषार्थ उसको प्रीतम अक्षरातीत के चरणों में ले जाता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरे विचार अच्छे लगे होंगे। हो सकता है आपको मेरे कुछ वचन कठोर लगे होंगे, लेकिन याद रखिए नीम बहुत कड़वी होती है और इस नीम में अनेक रोगों का इलाज होता है। ये किडनी को भी स्वच्छ रखती है, डायबिटीज़ को भी स्वच्छ रखती है, आपके रक्त को भी शुद्ध रखती है। तो जो भी मेरे धर्म ग्रंथों के अनुसार कहे हुए वचनों को अंगीकार करेगा, मेरा अनुमान है कि उसका हृदय बोलेगा कि मैंने सच कहा है। प्रणाम।
अधिक जानकारी हेतु हमारी वेबसाइट www.spjin.org पर आएं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।